अरे लगता है यह मैंठा गलती से तलाव से बाहर आ गया है और बापिस जाने का रास्ता भूल गया है चलो में इसे तलाव में डाल देता हूँ पांक पांक ओ नौ अरे भाई तुझे तेरे घर पहुचा दिया थेंक्यू तु बोल दे साले हराम खोर तुमने मेरे गुलाम मैढक को बापिस तलाव में डाल दिया मैं तुमसे अती प्रसन हूँ मांगो क्या मांगते हो आपकी बेटी गर्दन कार दूँगा और ये मेरी बेटी नहीं ये मेरी होने वाली बेगम है इसी बात का दो गम है मेरा मतलब आपके जैसी होने वाली बेगम के जैसे मुझे भी एक बेगम चाहिए ये नहीं हो सकता दे सिज अल्ली बन पीस तभी तो लगती है क्या चीज गरदन काड़ दूंगा माफ कीजेगा राजा साप मैं तो उनकी तारीफ कर रहा था अच्छा मेरी तारीफ कर रहे थे ज़रा खुल कर तारीफ करू तू चीज बड़ी है मस्त मस्त तू चीज बड़ी है मस्त गर्दन काड़ दूँगा तू मेरी बेगम की तारीब कर रहा है या उसे लैन मार रहा है सोन इस से पहले म्यांद से मेरी तलवार फिसल जाए और तेरी गर्दन धड़ से निकल जाए जल्दी से वर्दान मांग ले बेटे वर्ना हमारा वर्दान देने का मूड न बदल जाए तो ठीक है मुझे इस दुनिया का सबसे धनबान और बुद्धिमान इंसान बना दू मेरी जवानी कभी भी न ढड़ले और मैं अमर हो जाऊ और मैं इतना ताकतबर हो जाऊ कि तुम जैसे 15-20 जिन्द को चुटकियों में मसल दूँ तो ठीक है हमने तुझे ये सब दिया आरे मूर्ख तुने औरत तो मांगी ही नहीं या जिन्दगी भर रड़ुआ रहेगा मुझे पागल कुत्ते ने काटा है क्या जो इतना सब कुछ मेरे पास होने के बाद भी मैं औरत मांगूँगा इसके बाद तो हर औरत मुझे मांगेगी है ना जानू हो हुआ